Welcome back to the channel guys. आज हम लोग फिर से बात करेंगे Bangladesh को लेके। हम लोग अगर देखें तो कुछ दिन बाद ही बाद Bangladesh का एक नया लेयर हम लोग को देखने को मिल रहा है। एग्जैक्टली Bangladesh का नहीं, Bangladesh का अभी जो इंटरिम गवर्नमेंट है उन लोगों का एक नया नया लेयर हम लोग को देखने को मिल रहा है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ ये मैं आपको आगे जाकर बताता हूँ, मगर उससे पहले हम लोग देखें कि पिछला Bangladesh में हम लोग को क्या देखने को मिला। अचानक से Bangladesh में स्टूडेंट प्रोटेस्ट स्टार्ट होता है और वो स्टूडेंट प्रोटेस्ट इतना बड़ा हो जाता है कि Bangladesh के जो आर्मी है वो उसको कंट्रोल नहीं कर पाता। वो लोग अपने तरफ से आके पीएमओ के जो घर है वहाँ घुस जाते हैं, जिसमें शेख हसीना को सिर्फ 45 मिनट्स दिया जाता है और उनको कहा जाता है कि आप यहाँ से निकल जाइए, आप देश छोड़ दीजिए, अदरवाइज ये जो स्टूडेंट है ये आपके ऊपर अटैक कर सकते हैं। मतलब Bangladesh का जो मिलिट्री है वो कुछ नहीं कर पाएगा, वो अपने जो प्राइम मिनिस्टर है उसको भी सेव नहीं कर पाएगा। इस लेवल पे वो प्रोटेस्ट चला गया। तो जो भी हो, शेख हसीना ने उस टाइम में Bangladesh से बाहर आ गया। शेख हसीना अभी प्रेजेंटली इंडिया में है। इसको लेके भी बहुत सारा अलग सा कंट्रोवर्सी है, अगर आप चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, उसको लेके मैं अलग सा वीडियो बना दूंगा। और उसके बाद देखा गया Bangladesh के जो गवर्नमेंट है, Bangladesh में अचानक से एक इंटरिम गवर्नमेंट फॉर्म होने का बात आया और अचानक से यूएस से Bangladesh के ही सिटीजन मोहम्मद यूनुस वापस आए और वो इंटरिम गवर्नमेंट को हेड किया और एक इंटरिम गवर्नमेंट फॉर्म भी हो गया। ये बस कुछ ही दिनों के अंदर ये हो गया। और यही इंटरिम गवर्नमेंट का सारा पावर, मतलब जो पावर आज के डेट में शेख हसीना के हाथ में होना चाहिए एज ए प्राइम मिनिस्टर, वही सारा पावर जो है वो मोहम्मद यूनुस के हाथ में चला गया। मोहम्मद यूनुस के हाथ में जब भी ये पावर आया, आते आते ये पावर मोहम्मद यूनुस अपने तरफ से अपने जो बंदे हैं वो अपने तरफ से डिफरेंट पोजीशन में अपना बंदा प्लेस करना स्टार्ट कर दिया। सिर्फ यही नहीं, अगर कोई अब गवर्नमेंट में जो कोई भी मतलब एडमिनिस्ट्रेशन के जो पद है उसमें मोहम्मद यूनुस अपने तरफ से अपना जो बंदा है उसको कंप्लीटली रिप्लेस करके अपना बंदा को प्लेस किया। इसके अलावा भी अगर देखा जाए जेल में जो टेररिस्ट थे, जो कैदी थे, उन लोगों को छोड़ दिया गया। सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें Bangladesh में जो संगठन बैन था, आज के डेट में अगर हम लोग देखें डिफरेंट टाइप ऑफ जो पॉलिटिकल संगठन है वो कम्प्लीटली, जैसे कि जमात इस्लामी, वो बैन था, उसको भी मोहम्मद यूनुस ने पूरा छूट दे दिया, सबको पूरा छूट दे दिया कि भाई Bangladesh में 180 डिग्री टर्न हो गया। मोहम्मद यूनुस ऐसे काम कर रहे थे और मोहम्मद यूनुस का यही काम के लिए जो मोहम्मद यूनुस को सपोर्ट कर रहा था वो था यूएस। आज के डेट में अगर भी हम लोग देखें जो मोहम्मद यूनुस जो भी स्टेप ले रहा है Bangladesh में, नो डाउट उसमें सबसे बड़ा जो सपोर्ट है वो है यूएस का। रीज़न क्या है ये हम लोग को सबको पता है कि आगे जाके यूएस को Bangladesh में एक पर्टिकुलर लैंड चाहिए, जिस लैंड से यूएस आगे जाके चाइना के ऊपर अपना जो नज़रदारी है या फिर चाइना के ऊपर अगर कोई एक्शन लेना हो इन फ्यूचर, वो जगह वो लोग ऑक्यूपाई कर पाए। तो जो भी है ये कम्प्लीटली एक डिफरेंट स्टोरी है। तो हम लोग आ जाते हैं, हम लोग का जो स्टोरी है प्रेजेंटली वो ये सब करते करते पावर एक ऐसा चीज़ है, हम लोग को पता है कि जितना मिल जाए उतना ही कम होने लगता है। हम लोग को लगता है कि भाई हम लोग को और पावर चाहिए, और पावर चाहिए। और मोहम्मद यूनिस के साथ भी कुछ ऐसा हुआ। तो मोहम्मद यूनिस का ये जो पावर है ये बढ़ते बढ़ते एक टाइम में जो Army chief जो कि शेख हसीना के दूर के रिश्तेदार है, एक टाइम में मोहम्मद यूनिस को लगा कि भाई ये Army chief जो है इसको भी रिप्लेस करना पड़ेगा। अब Army chief को क्यों रिप्लेस करना पड़ेगा, इसके पीछे भी एक रीज़न है। मोहम्मद यूनिस जब इंटरिम गवर्नमेंट बनाया उसके बाद Army chief का कहना था मोहम्मद यूनिस को जो इंटरिम गवर्नमेंट है ये ज़्यादा से ज़्यादा 18 मंथ्स तक रहना चाहिए। On the other side Mohammad Yunus का कहना है नहीं नहीं नहीं, अभी कोई इलेक्शन नहीं होगा Bangladesh में, इलेक्शन इलेक्शन भूल जाओ, छः सात साल तो हम लोग Bangladesh को ऐसे ही खींच लेंगे, उसके बाद जो होगा वो देखा जाएगा और तब सोचा जाएगा। अगर Army chief का स्टैंड था नहीं ये इंटरिम गवर्नमेंट इतना बड़ा नहीं होना चाहिए, इसका जो मैंने ड्यूरेशन है ये ड्यूरेशन घटा के आप लोग Bangladesh में हम लोग सब मिल के एक साथ Bangladesh में इलेक्शन करेंगे और इलेक्शन में जो जीतेगा उस हिसाब से हम लोग Bangladesh में गवर्नमेंट फॉर्म करेगा। तो ये जो बात है ये मोहम्मद यूनिस को खराब लगा और मोहम्मद यूनिस कभी भी नहीं चाहता है कि भाई अपना जो पावर है वो पावर आगे जाके कोई भी आके बैठ जाए जिसको Bangladesh का पीएम माना जाए उसके हाथ में जाए। तो मोहम्मद यूनिस हमेशा चाहते थे कि भाई Army chief को अभी हटाना है क्योंकि बाकी जो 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 जिस पद में थे सबको हटाया गया है। अब Army chief अगर रिप्लेस होकर हमारा जो पप्पू है वो अगर बैठ जाता है तो पप्पू बैठने से हम लोग के हाथ में वो पावर आ जाएगा। तो इसके बीच में अचानक से एक इंसिडेंट हुआ। Bangladesh के जो प्रेसिडेंट है जिसको शेख हसीना ने अपने तरफ से चुना था एक टाइम में, वही प्रेसिडेंट अपने तरफ से बोल दिया कि भाई हम लोग Bangladesh में प्रेजेंटली अगर देखें, शेख हसीना जब Bangladesh छोड़ के जा रही थी at that point of time उन्होंने अपना कोई रेजिग्नेशन लेटर मुझे सबमिट नहीं किया था। मतलब अगर देखा जाए टेक्निकली आज के डेट में भी Bangladesh के जो पीएम है वो है शेख हसीना। अब Bangladesh में अगर शेख हसीना ऑलरेडी पीएम है जो कि इलेक्टेड होके आया है, उसके बाद Bangladesh में कैसे एक अलग सा इंटरिम गवर्नमेंट बन सकता है और ये सारा पावर कैसे हम लोग समझ सकते हैं कि भाई मोहम्मद यूनिस के हाथ में जा सकता है। ये अगर देखा जाए तो ये तो कोई मतलब डेमोक्रेटिक कंट्री में नहीं होता है, या फिर कंट्री का जो भी सिस्टम है उस सिस्टम में तो ऐसा कुछ नहीं होता है कि भाई ऑलरेडी पीएम अवेलेबल है, पीएम ने अपनी तरफ से रिजाइन नहीं किया है और पीएम के जगह में दूसरा कोई इंटरिम गवर्नमेंट बना के देश चला रहा है। तो ये बात प्रेसिडेंट के तरफ से बोला गया, जिसके बाद Bangladesh के जो यूनिस है एग्जैक्टली उन्होंने अपने तरफ से फिर से अपना जो पुराना चाल है वही चला, वही स्टूडेंट प्रोटेस्ट जो एग्जैक्टली स्टूडेंट है ही नहीं उन लोगों को यूज करके फिर से स्टूडेंट प्रोटेस्ट किसके अगेंस्ट में ना प्रेसिडेंट के अगेंस्ट में। अब क्या आप प्रेसिडेंट को हटाओ, अब प्रेसिडेंट को हटाने से क्या होगा, प्रेसिडेंट को हटाने से नया प्रेसिडेंट आएगा, नया प्रेसिडेंट क्या करेगा, नया प्रेसिडेंट के हाथ में ये पावर है कि जो Army chief है उसको हटाया जाएगा। इसका मतलब इसका मतलब पूरा जो Bangladesh है कैसे चलाना है क्या चलाना है वो मोहम्मद यूनिस के हाथ में चला जाएगा और मोहम्मद यूनिस अकॉर्डिंग टू जो भी उसके पास इंस्ट्रक्शन आएगा उस इंस्ट्रक्शन के हिसाब से वो आगे Bangladesh को लीड करेगा। तो देखा जाए ये तो एक डिक्टेटरशिप हो गया ना, ये कभी भी एक डेमोक्रेटिक कंट्री में होना नहीं चाहिए का, क्योंकि डेमोक्रेटिक कंट्री में जो भी रूल्स है उसको फॉलो किया जाना चाहिए। On the other side president हटने वाला नहीं है, प्रेसिडेंट बोला हम कैसे हटेंगे। इसके अलावा भी अगर प्रेसिडेंट को हटाया भी जाता है वो भी अनऑथोराइजली, तब भी एक क्वेश्चन अराइज करता है, क्योंकि मोहम्मद यूनुस अपने तरफ से पार्लियामेंट जो है उसको तोड़ दिया है, मतलब पार्लियामेंट में अभी भी कोई मेंबर या फिर ऐसा कुछ काम भी नहीं हो रहा है। तो आगे जाके प्रेसिडेंट कैसे इलेक्ट होगा या फिर प्रेसिडेंट कैसे बन सकेगा? अगर मोहम्मद यूनुस किसी को जोर जबरदस्ती बोलता है कि यही प्रेसिडेंट है, मगर Bangladesh का जो मतलब according to the rules of Bangladesh ये तो हो ही नहीं सकता, तो ये गलत है। तो नो डाउट अभी देखा जाए तो Bangladesh में एग्जैक्टली यही डिक्टेटरशिप ही चल रहा है। मोहम्मद यूनुस अपने तरफ से डिफरेंट स्टेप ले रहा है, जिस स्टेप को अगर आप Bangladesh का जो रूल्स और रेगुलेशंस है या फिर Bangladesh में जो भी कुछ अभी तक माना जाता था वो कुछ भी फॉलो नहीं किया जा रहा है। Already Sheikh Hasina as per Bangladesh president जो कि सुप्रीम पावर है, उनके अनुसार शेख हसीना ने अपने तरफ से कोई भी रेजिग्नेशन लेटर उनको नहीं दिया है, क्योंकि शेख हसीना को जस्ट 45 मिनट्स मिला था अपने घर छोड़ने के लिए, और उस 45 मिनट्स के बीच में वो प्रेसिडेंट के साथ मिलना या फिर प्रेसिडेंट को अपने तरफ से रेजिग्नेशन लेटर देना, ये सब हो ही नहीं सकता। तो Bangladesh के जो प्रेसिडेंट है वो क्लीन एंड क्लियर ये बोल दिया। इसके अलावा भी अगर देखा जाए, अगर प्रेसिडेंट हटता है तो नया प्रेसिडेंट कैसे सिलेक्ट होगा, इसके लिए भी अगर Bangladesh का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें कोई चांसेस नहीं है, क्योंकि अभी पार्लियामेंट ही नहीं है, पार्लियामेंट नहीं रहेगा तो प्रेसिडेंट कैसे बनेगा। इसके अलावा भी हम लोग अगर देखें जो Army chief है उसको अगर हटाना है तो ऑब्वियसली वो जो पावर है वो प्रेसिडेंट के हाथ में है, जैसे इंडिया में होता है वैसे ही हम लोग का यहाँ तीनों जो सेना है उनका जो प्रधान है नो डाउट वो है आपका प्रेसिडेंट, Bangladesh में भी वही है। तो वो अगर Army chief को कोई हटाना चाहता है तो इंटरिम गवर्नमेंट का जो हेड है या फिर इंटरिम गवर्नमेंट जो लीड करे उसके हाथ में ये पावर नहीं है। ऑलरेडी प्रेसिडेंट अपने तरफ से बोल दिया कि भाई हम लोग Army chief को हटाएंगे नहीं। Army chief जो है वो क्लीन एंड क्लियर बोल दिया कि हम लोग अपने प्रेसिडेंट के साथ है। इस बीच में क्या हुआ, इस बीच में मोहम्मद यूनुस को कोई और चांसेस नहीं मिला। मोहम्मद यूनुस अपने तरफ से स्टेप लिया, क्या भाई वही पुराना जो प्रोटेस्ट सिस्टम है जिसको यूज करके हम लोग शेख हसीना को Bangladesh से भगाए थे, वही सेम प्रोटेस्ट यहाँ भी स्टार्ट कर दो। अचानक से जब Army chief अपने तरफ से स्टैंड लिया प्रेसिडेंट के लिए, Army chief ने बोला कि भाई आप जो कर रहे हो, आपके बैकअप में जो है, जो भी कोई है आप लोगों के साथ, हम लोग को पता है कौन है, हम लोग जा रहे हैं उसके साथ बात करने। तो क्या हुआ, Army chief चले गए यूएस। ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर को अभी आने वाले हैं Army chief Bangladesh में बैक करके, और उसके बाद देखा जाएगा Bangladesh में एक नया <laughs> फिर से एक ऑनियन का लेयर खुलेगा कि भाई अभी क्या नया आने वाला है। इस बीच में जितना भी प्रोटेस्ट हो सकता है वो क्या, और सूत्रों के अनुसार मोहम्मद यूनुस अपने तरफ से यूएस को कॉल भी किया है कि भाई ये सिचुएशन है, अब हम लोग क्या करेंगे। यूएस का कहना है कि भाई देखो अभी हम लोग बहुत बिजी है, पहले हम लोग जो बिजी है वो ब्रिक्स को लेके, ये तो हम लोग एकदम मतलब नाक में परेशान करके रखा है ब्रिक्स और पुतिन और चाइना ने, साथ ही साथ अभी इंडिया भी उन लोगों के साथ फोटो खिंचवा रहा है, उन लोगों को इंडिया और चाइना के बीच में प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगा तो हम लोग के पास बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें डिफरेंट लोकेशन में वार हो रहा है, एक तो हम लोग का ये जो यूक्रेन वार है ये थमता ही नहीं, कितना इन लोगों को दे।
दूसरा अगर हम लोग देखें, अभी इसराइल जो है वो पगला गया है, इसराइल कब किसी को मार दे, कब किसके ऊपर कौन सा बॉम्ब फेंक दे, क्या कर रहे, इसको तो हम लोग समझ ही नहीं सकते। ये ऐसा बिगड़ा हुआ बच्चा है जो हम लोग का बात भी नहीं सुनता है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए, हम लोग का दुश्मन को ये मार रहा है, जो कि एक अच्छी बात है, इसलिए हम लोग इसको सपोर्ट करें। ये सब के अलावा भी अगर हम लोग देखें भाई, कनाडा जो है वो और भी परेशान करके रखा है, कब क्या कमेंट कर देता है ट्रूडो, ट्रूडो का अपना जो पार्टी है उसमें उसको सपोर्ट नहीं कर रहा है, और ऊपर से खालिस्तान का इशू, कब कुछ बोल दे रहा है कि भाई मीडिया में आके बोल रहा है कि भाई हम लोग के पास प्रूफ है इंडिया के अगेंस्ट में, प्रूफ वो दे नहीं सकता है, इंडिया उसको लेके उसके ऊपर चढ़ गया है। तो बहुत सारा हम लोग के प्रॉब्लम है। अभी ये सब जो है ये सब थोड़ा सा स्लो करो, हम लोग आगे जाके देखते हैं क्या होता है। On the other side army chief तो अपने तरफ से चले गए। जिस टाइम में शेख हसीना को Bangladesh से बाहर आना पड़ा उस टाइम हम लोग को सबको पता था इसमें Army Chief का जो है वन ऑफ द बिगेस्ट मतलब एक्टिव पार्टिसिपेशन था। कोई कोई कहता है कि Army Chief जो है वो शेख हसीना के रिलेटिव्स है, इसके वजह से Army Chief ऐसे हो ही नहीं सकता, शेख हसीना के अगेंस्ट में नहीं जा सकता। मगर हम लोग को पता है एग्जैक्टली Army Chief ने क्या किया था जब शेख हसीना Bangladesh छोड़ी थी। और प्रेजेंटली अगर देखा जाए आज के डेट में Army Chief के साथ भी वही होने वाला है या फिर वही हो रहा है, जिसके वजह से Army Chief अपने तरफ से हाथ पैर मार रहे हैं, वो अपने तरफ से जाके फिर से यूएस में कॉन्टेक्ट कर रहे हैं कि भाई आपको तो हम लोग हेल्प किए थे, आज के डेट में आप हमें ही हटाने चाह रहे हो, क्या कर रहे हो, थोड़ा सा हेल्प करो, ये सब गलत कर रहे हैं, मोहम्मद यूनुस को समझाओ। और मोहम्मद यूनुस भी वही चाह रहा है कि भाई अगर Army Chief हट जाता है तो नो डाउट प्रेसिडेंट भी हट जाएगा, वो हम लोग का होगा, पूरा Bangladesh ही हम लोग का, हम लोग कोई भी कंट्री को अलाउ कर देंगे, कुछ भी बेच देंगे, कुछ भी जगह हम लोग लीज पे दे देंगे, जो चाहे हम लोग वही करेंगे। अगर कोई नहीं मान रहा है तो हम लोग के पास एक ही हथियार है भाई, स्टूडेंट के नाम में ये प्रोटेस्ट जो है ये चलना चाहिए। और हम लोग तो ऐसे ही पहले से टेररिस्ट को छोड़ के रखे हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ जो क्रिमिनल है Bangladesh को, उन लोगों को हम लोग जेल से रिहा करके रखे, वो लोग तो हम लोग को सपोर्ट करेगा, आगे जाके केओस क्रिएट हो जाएगा। तो नो डाउट Bangladesh का यही सिचुएशन है। अगर देखा जाए कोई भी डेमोक्रेटिक कंट्री का ये सिचुएशन होना नहीं चाहिए। और डेमोक्रेटिक कंट्री का, हर एक कंट्री का कुछ रूल्स होता है, कुछ रेगुलेशंस होता है। उस कंट्री में अगर आप लोग देखें तो जो रूल्स रेगुलेशन है उसको फॉलो करके गवर्नमेंट फॉर्म होता है। नो डाउट हर कंट्री का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको फॉलो किया जाता है, मगर Bangladesh प्रेजेंटली एक ऐसा जगह में है जहाँ कुछ फॉलो नहीं किया जाता है। एग्जैक्टली मोहम्मद यूनुस को जो चाह रहा है, मोहम्मद यूनुस को जो चाहिए, मोहम्मद यूनुस वही करते जा रहे हैं। और आगे जाके हो सकता है कि इसके अगेंस्ट में Bangladesh में एक बड़ा प्रोटेस्ट फिर से स्टार्ट हो, जो कि ऑब्वियसली स्टूडेंट प्रोटेस्ट नहीं होगा। जेन्युइन जो बांग्लादेशी सिटीजन्स है, जिन लोगों को एग्जैक्टली प्रॉब्लम है, ये सारा जो स्टेप लिया जा रहा है Bangladesh में, वो लोग अपनी तरफ से स्टैंड ले। तो होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul, A T A N U space P O L में जाकर सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में बहुत सारे वीडियोस आपको वहाँ मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है, आपको क्या देखना अच्छा लगता है वो सबको पता चलता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। और जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा। वीडियो डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।